जो साथी हमारे साथ पहले से ही जुड़े हुए हैं उनको पता होगा 10 सितंबर को हमने एक्सपेक्ट की थी कि साढ़े चार सौ प्लस वैकेंसीज इस बार आएंगी SSC jht 2022 में। हमने Telegram Channel पे वो पोस्ट डाली थी, साथ में जो कम्युनिटी सेक्शन हमारे चैनल पे है वहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि 10 तारीख को हमने इस तरह से वैकेंसीज डाली थी। और रिसेंटली हमने एक वीडियो बनाई जहाँ पे 331 वैकेंसीज कैटेगरी वाइज कंफर्म हमने कर दी। उसके बाद में हमने कहा था कि 370 प्लस तो आएंगी ही आएंगी, साढ़े चार सौ हो सकती हैं अगर C B I C 96 vacancies report करता है। अब आपके सामने जो ये न्यूज़ आ रही है धमाके वाली, तो ये D O P T की ओर से लेटर है और यहाँ पे लिखा हुआ है filling up of vacancies in mission mode recruitment mode. आगे चलते हैं तो इन्होंने कहा है कि भाई देखिए जो जितने सारे डिपार्टमेंट्स हैं उन्होंने एसएससी को वैकेंसीज भेज दी हैं 2022 के लिए। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए मुद्दे पे आते हैं। डिपार्टमेंट वाइज वैकेंसीज है, कैटेगरी वाइज नहीं है। तो डिपार्टमेंट वाइज वैकेंसीज हैं रिपोर्टेड एज ऑन 5/9/2022। हालांकि उस टाइम पे हमको इसका बिल्कुल नहीं पता था, 10 को हमने बनाई थी, बट हमने जितनी सारी आरटीआई लगाई थी उसी के आधार पर एक्सपेक्ट की थी कि भाई साढ़े चार सौ प्लस इस बार आ सकती हैं। ऐसा ही हुआ है, चार सौ तिरपन वैकेंसीज टोटल हो चुकी हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे जे एच टी ई लिखा हुआ है, जे एच टी एग्जामिनेशन जिसका अर्थ है। तो सबसे ऊपर आ रहा है, यानी कि ये है अल्फ़ाबेटिकली ऑर्डर से है, तो सबसे ऊपर है बी आर ओ ने 21 वैकेंसीज भेजी थी। मैंने कहा था कि 25 से 30 आ सकती हैं, टोटल इनके पास 47 है। और इस बार बी पी आर डी की ओर से एक वैकेंसी है जे एच टी के लिए। आगे चलते हैं, आगे है 23 वैकेंसी सी बी डी टी की हमने कंफर्म कर दी है कैटेगरी वाइज। कैट की ओर से 4 वैकेंसी कंफर्म हो चुकी हैं कैटेगरी वाइज, और फिर सी बी डी टी की ओर से 6 वैकेंसी हैं। आगे है फिर C I C central information commission, इनकी ओर से 2 वैकेंसीज हैं। और फिर आता है आपका department of commerce, ministry of commerce and industry, इनकी ओर से 3 वैकेंसी हैं। और फिर है department of science and technology, 3 vacancy इनकी ओर से हैं जे एच टी की। Department of agriculture cooperation and farmers welfare, ministry of agriculture and farmers welfare, इनकी ओर से एक ही वैकेंसी है जे एच टी की। फिर आता है डिपार्टमेंट ऑफ कम्युनिकेशन, ये जो आपका पोस्ट वाला डिपार्टमेंट है, एक वैकेंसी भेजी है यार क्या। फिर आता है जी directorate general of aeronautical quality assurance D G A Q A, इनकी ओर से भी एक ही वैकेंसी है। फिर है जी डी जी एफ ई, इनकी ओर से 2 वैकेंसी हैं, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में आता है ये। फिर है I H Q M O D, इनकी ओर से 11 वैकेंसीज हैं, इंडियन कोस्ट गार्ड में 2 वैकेंसी हैं। और फिर आता है I am D की ओर से 3 वैकेंसीज है, तीनों शायद ओ बी सी के। कैटेगरी वाइज डेटा है, वो वीडियो भी आपको बता देंगे यहीं पे, यानी कि लिंक दे देंगे उसका। फिर है मिनिस्ट्री ऑफ सिविलाइजेशन, एक वैकेंसी इनकी ओर से है, बहुत सारी वैकेंसीज हैं।
फिर है ministry of development of north eastern region, इनकी ओर से एक वैकेंसी है। Ministry of electronics and information technology एक वैकेंसी इनकी ओर से। Ministry of environment forest and climate change बारह वैकेंसी इनकी ओर से है। हालांकि हमें इन्होंने कोई रिप्लाई नहीं दिया था आरटीआई में। Ministry of health and family welfare DGHS इनकी ओर से तीन वैकेंसी है। Ministry of housing and urban affairs तेरह वैकेंसी इनकी ओर से हैं। Ministry of labour and employment पाँच वैकेंसी इनकी ओर से है। मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग एक वैकेंसी इनकी ओर से है। Ministry of statistics and prog implementation छब्बीस वैकेंसी भेजी है। और आगे चलते हैं forty seven ministry of defence office of the J S and C O A F H Q सैंतालीस वैकेंसी हमने पहले ही कंफर्म की थी। कैटेगरी वाइज इनका भी डेटा है हमारे पास और जो वीडियो है वो उसमें भी है। मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स तीन वैकेंसी इन्होंने भेजी हैं, बहुत वैकेंसी हैं। मिनिस्ट्री ऑफ माइंस की ओर से छः वैकेंसीज हैं। मिनिस्ट्री ऑफ पावर की ओर से तीन वैकेंसी, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे की ओर से बारह वैकेंसीज हैं। इन्होंने भी एसएससी के पास से हमारा रिप्लाई फॉरवर्ड कर दिया था। उन्नीस वैकेंसी हैं office of development commissioner MSME की ओर से, एन ई लिखा हुआ है इन्होंने, एम ई होगा यहाँ पे। उन्नीस वैकेंसी हैं और कैग की आपको पता ही है एक सौ आठ वैकेंसीज हैं। तीन वैकेंसी है फिर D G A F M S और नाइन्टी सिक्स वैकेंसीज राजभाषा की ओर से। रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया की ओर से नौ वैकेंसी हैं। सी बी आई सी ने कोई वैकेंसी नहीं भेजी है, अगर वो भेज दे तो भाई धमाल हो जाता, लेकिन दो हज़ार तेईस के लिए पक्का उन्होंने रोके रखे हैं, सौ वैकेंसी पक्का आएंगी सी बी आई सी की ओर से दो हज़ार तेईस वाले रिक्रूटमेंट में। ग्रैंड टोटल बनती है चार सौ तिरपन केवल जे एच डी के लिए। टोटल इस बार एसएससी में तिहत्तर हज़ार तीन सौ तैंतीस वैकेंसीज अब तक कंफर्म हो चुकी हैं। दो हज़ार बाईस की जितनी सारी रिक्रूटमेंट एसएससी कराएगा उनमें तिहत्तर हज़ार तीन सौ तैंतीस वैकेंसीज हैं, जहां पे चार सौ तिरपन अब तक की सबसे ज़्यादा वैकेंसीज कंफर्म हो चुकी हैं, चार सौ तिरपन। तो ये बहुत अच्छी बात है। अब जो हमने एक्सपेक्टेड कट ऑफ बनाई थी उसमें ज़रूर कुछ चेंज हो सकता है। जिन लोगों के स्कोर कम है, जिन्होंने कम स्कोर किया है, बिल्कुल उनके बहुत सारे बहुत ज़्यादा चांसेस हैं और शायद इसी वजह से आपका जो एग्ज़ाम लेवल था वो कम आया था। तो मैं एक बात और कहूँगा आप लोगों से कि आप पेपर टू की तैयारी करते रहिए। जिन लोगों का स्कोर कम रहा पेपर वन में उनके बिल्कुल चांस हैं कट ऑफ कम जाएगी। I think दो हज़ार उन्नीस के में जो कट ऑफ गई थी अठारह उन्नीस में, उसी के आसपास रहेगी। दो हज़ार बीस जितनी कट ऑफ नहीं जाएगी उससे कम जाएगी, फाइनल तो कम जाएगी ही जाएगी। अब देखते हैं कि प्री की कट ऑफ कितनी जाती है, लेकिन मैं एक बात आपसे कहना चाहूँगा कि जिन लोगों ने कम स्कोर किया है वो भी ज़रूर से ज़रूर अपनी पेपर टू की तैयारी में लग जाओ। और ये अच्छी बात है, चार सौ तिरपन वैकेंसीज इस बार आ रही हैं। हालांकि एसएससी ने अपनी साइट पे डाला नहीं है, ये किसी डिपार्टमेंट की ओर से ये लेटर आप कह सकते हैं लीक हुआ है या फिर जैसे भी आप मान सकते हैं। एसएससी जल्द ही अपडेट करेगा, उस चीज़ की आप चिंता मत करो, वेट मत करो। और अब ये जितनी सारी वैकेंसीज कंफर्म हो चुकी हैं, ये एक उम्मीद है उन लोगों के लिए जिन्होंने अच्छा नहीं किया प्री में या फिर किसी कारणवश वो पढ़ नहीं पाए, अच्छा स्कोर नहीं हो पाया, लेकिन अब उनके लिए चांस बन चुका है, तो वो भी तैयारी करते रहिए। और कैटेगरी वाइज डेटा भी जल्दी आने वाला है एसएससी की ओर से सभी डिपार्टमेंट्स का, और 2023 की रिक्रूटमेंट भी जल्दी आएगी 2023 के मार्च अप्रैल मई में। और तब तक जिन लोगों को लग रहा है कि 2022 में वो दे नहीं पाए तो वो तैयारी करते रहें 2023 के लिए। और जिन लोगों के कम स्कोर हैं, चाहे कितना भी कम हो, 110, 20, 30 इसके आसपास है, तो वो अपनी उम्मीदें जगाए रखें। कट ऑफ ज़्यादा नहीं जाएगी, एक्सपेक्टेड कट ऑफ चेंज होगी और जो हमने बनाई थी उससे कम रहेगी, ये बात एकदम पक्की है। और अब देखते हैं अगर फाइनल तक और ज़्यादा वैकेंसीज आती हैं तो, लेकिन चार सौ तिरपन बहुत है। अगर टेंटेटिव वैकेंसीज भी फाइनल निकाल देता है ना एसएससी तो काफ़ी है। और अगर बाद में और वैकेंसीज ऐड होती हैं तो भाई फिर तो 500 क्रॉस कर जाएगा। लेकिन अब तक की 2016, 17, 18, 19, 20 अब तक की सबसे ज़्यादा वैकेंसीज चार सौ तिरपन है।